हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का चैप्टर रियल नंबर एक्सरसाइज 1.4 का क्वेश्चन नंबर आज थ्री देखेंगे, लास्ट क्वेश्चन हम लोग का इस चैप्टर का। तो चलिए देखते हैं हम लोग को इस क्वेश्चन में क्या करना है। The following real numbers have decimals expansions as given below. In each case decide whether the they are rational और not. If they are rational and of the form p by q, what can you say about the prime factor of q? Question mark है हम लोग का। उसके बाद देखिए हम लोग का क्या करना है इसमें, इसमें तीन क्वेश्चन दिए ना, वन टू थ्री करके। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है, हम लोग को इसको बताना है कि ये रेशनल नंबर में है या नहीं है, नहीं मतलब ये रेशनल नंबर है या इरेशनल नंबर है, हम लोग को ये बताना है। अगर रेशनल नंबर है, अगर रेशनल नंबर है तो किसके फॉर्म में होगा, पी बाई क्यू के फॉर्म में होगा। तो हम लोग को बताना है कि क्यू का प्राइम फैक्टर क्या होगा, हम लोग को ये बताना है। तो चलिए देखते हैं हम लोग किस आ, इसको कैसे सॉल्व करेंगे ना। चलिए देखते हैं हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले देखिए हम लोग का क्या है, रेशनल नंबर हम लोग किसको बोलते हैं, जिस टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग ना। टर्मिनेटिंग मतलब जिसका रिमाइंडर क्या हो जाता है, जीरो आ जाता है ना। और ये नॉन टर्मिनेटिंग जो क्या करता है, रिपीटिंग होता है ना, रिपीटिंग होते जाते है। जैसे आ, आप लोग थ्री से टेन को डिवाइड करिएगा तो बार बार रिपीटिंग आता जाएगा, जिससे कि आप डिवाइड करिएगा थ्री से टेन को ना, तो कितना आ जाएगा, थ्री ये आ जाएगा, आ, कितना आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, वन यहाँ क्या लग जाएगा पॉइंट जीरो, फिर से क्या आएगा थ्री थ्री जा नाइन, ये क्या होगा रिपीट करते जाएगा ना, वन बचेगा, फिर थ्री थ्री जा नाइन, ये रिपीट करते जाएगा, रिपीटिंग होता है ना नॉन टर्मिनेटिंग। तो हम लोग क्या कहेंगे, हम लोग का रेशनल नंबर क्या होगा, जो हम लोग टर्मिनेटिंग नंबर टर्मिनेटिंग होगा और नॉन टर्मिनेटिंग हम लोग रेशनल नंबर में कहते हैं, जिसको हम लोग पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। और जो हम लोग का क्या होगा ना, नॉन टर्मिनेटिंग हो, मतलब कि जो नॉन टर्मिनेटिंग हो, नॉन रिपीटिंग हो, उसको हम लोग क्या कहेंगे, रिपीटिंग नहीं होता है ना इसमें, हम लोग इसको क्या कहेंगे, इरेशनल, ठीक है। वो हम लोग का जैसे कि इसको देखिए, ये हम लोग का देखिए रिपीटिंग नहीं कर रहा है, देखिए क्या है zero point one two zero है, उसके बाद फिर देखिए वन टू डबल जीरो आ रहा है, फिर वन टू ट्रिपल जीरो आ रहा है, ऐसे करते फिर चार जीरो आ रहा है ना, फिर आगे क्या है डॉट डॉट है ना, आगे डॉट डॉट है, यानी कि हम लोग का ये रिपीटिंग नहीं कर रहे, ये हम लोग का क्या हो रहा है रिपीटिंग नहीं कर रही, हम लोग का इरेशनल हो जाएगा। तो चलिए हम लोग इसमें क्या लिखेंगे, देखिए फर्स्ट में क्या है forty three point one two three four five six seven eight nine. तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग का फर्स्ट का आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट और हम फर्स्ट का आंसर क्या हो जाएगा, हम लोग लिख देंगे it has it has a terminating terminating decimal expansion It is a rational number in the form of p by q and q has factor of 2 and 5। इन इसका फैक्टर किसके फॉर्म में होगा, 2 और 5 के ना। अब चलिए हम लोग सेकंड नंबर, सेकंड मैंने क्या बताया, देखिए हम लोग का क्या है, नॉ, क्या रिपीटिंग नहीं कर रहा है ना, नॉन रिपीटिंग है, तो हम लोग इसको क्या कहें, हम लोग क्या हो जाएगा इरेशनल। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे इट हैज नॉन टर्मिनेटिंग, क्या है नॉन टर्मिनेटिंग है, non terminating, non terminating and non repeating, क्या है नॉन रिपीटिंग, नॉन रिपीटिंग। अब आगे हम लोग देखते हैं डेसिमल एक्सपेंशन, क्या होगा non repeating decimal expansion, expansion it is an, it is an क्या होगा इरेशनल हो जाएगा, क्या हो जाएगा इरेशनल नंबर। अब चलिए हम लोग देखते हैं थर्ड नंबर ना, अब चलिए हम लोग देखते हैं कंप्लीट हो गया थर्ड नंबर, देखते हैं हम लोग का क्या है थर्ड नंबर। देखिए इसमें बार लगा है ना, बार नंबर, बार लगा इसका मतलब भी हम लोग को वो क्या होता है, हम लोग का नॉन टर्मिनेटिंग होता है, मतलब वो रिपीट करते जा रहा है बार बार। इसके मतलब कि इतना लिखेगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9, एक पॉइंट के बाद ना 1 2 3 4 5 6 7 8 9, इसके बाद फिर से वो क्या करेगा रिपीट करेगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9, फिर रिपीट करेगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9। इसीलिए हम लोग क्या क्या बार दिया हुआ है ना। तो चलिए हम लोग यहाँ पे लिख देंगे it has non terminating, non terminating, non terminating but repeating, but क्या क्या रिपीटिंग है ना, रिपीटिंग है, repeating decimal expansion, expansion it is क्या है, it is a rational number, a rational number, a rational number in the form of, in the form of rational number तो किसके फॉर्म में लिख सकते हैं, in the form of P by Q के फॉर्म में लिख सकते हैं। हम लोग का रेशनल नंबर है तो क्यू पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। आप चलिए हम लोग आगे देखते हैं। एंड क्या क्यू क्या हम लोग का क्यू क्या हो जाएगा, Q has factor other than, मतलब कि दूसरा होगा अदर देन, यहाँ पे लिख देते हैं two and five, two and five मतलब कि 2 और 5 के अलावा कोई और नंबर होगा, इन दो, ये दोनों नंबर नहीं होगा उनके प्लेस में, जो इसका फैक्टर 2 और 5 के फॉर्म में नहीं होगा, और किसके फॉर्म में हो सकता है 3 सेवन हो सकता है या तो थ्री बस हो सकता है या नाइन हो सकता है, ऐसे होगा ना, टू और फाइव नहीं होगा, तब हम लोग क्या कहेंगे, नॉन टर्मिनेटिंग। जैसे हम लोग ने यहाँ पे इससे पहले क्वेश्चन नंबर कुछ में बनाया था, देखिए हम लोग का क्या रहता है, जब इसके फॉर्म में नहीं रहता है टू और क्यू किसके फॉर्म में नहीं रहता है, टू और फाइव के फॉर्म में नहीं रहता है, तो हम लोग क्या कहते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग। जैसे इसमें सेवन था तो नॉन टर्मिनेटिंग, इसी प्रकार से इसमें भी टू और फाइव नहीं होगा ना, तो ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.